नमस्कार जोहार, मैं पायल त्रिवेदी और आप देख रहे हैं news jharkhand. समय हो चला है झारखंड की खबरों को जानने का और उनसे अपडेट होने का। तो चलिए जानते हैं झारखंड की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल news jharkhand को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए।
साहिबगंज में गंगा का जलस्तर खतरे के निशान के पार, बाढ़ को लेकर एडवाइजरी जारी। गंगा नदी खतरे के निशान से ऊपर बह रही है, इसको लेकर एडवाइजरी जारी की गई है। लोगों से नदी से दूर रहने की अपील की गई है। गंगा नदी का जलस्तर लगातार बढ़ रहा है। सीडब्ल्यूसी के अनुसार शनिवार सुबह छह बजे तक गंगा का जलस्तर सत्ताईस दशमलव तीन एक मीटर तक पहुंच गया है, जबकि जिले में गंगा का खतरे का निशान सत्ताईस दशमलव दो पाँच मीटर है। इस तरह गंगा खतरे के निशान से छह सेंटीमीटर ऊपर बह रही है। बक्सर से लेकर फरक्का तक गंगा का जलस्तर बढ़ गया है। जिले में गंगा के बेकाबू होने से दियारा इलाका डूबने लगा है। पशुपालक अपने मवेशियों को लेकर सूखे स्थानों की ओर भागने लगे हैं। गंगा पार और गंगा से सटे गांवों में हड़कंप मच गया है। शुक्रवार को रामपुर दियारा, किसान प्रसाद, महादेवगंज, गोगा टोटला, बलुआ दियारा, हाजीपुर समेत अन्य इलाकों में के लोग मवेशियों को लेकर दियारा से लौटते दिखे। खेतों में फसल डूबने से मवेशियों के लिए चारे की समस्या हो रही है। वहीं दूसरी ओर जब ग-, से गंगा खतरे के निशान को पार कर गई है, ऐसे में नाले के जरिए पानी शहर में प्रवेश करने लगा है। वहीं डीडीसी सतीश चंद्र ने फोन कर बताया कि बाढ़ की स्थिति पर नजर रखी जा रही है। दियारा में बाढ़ प्रभावित इलाकों का सर्वेक्षण किया जा चुका है। लोगों को सुरक्षित निकालने और मवेशियों के लिए चारा समेत राहत वितरण के लिए जल्द ही टेंडर जारी किया जाएगा। बाढ़ जैसी आपदा से निपटने के लिए प्रशासन पूरी तरह तैयार है। उनचास साल के हुए CM hemant Soren, पीएम मोदी ने दी जन्मदिन की बधाई। झारखंड की राजनीति में बुलंदियों को छूने वाले मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन का आज उनचासवां जन्मदिन है। आज इस खास मौके पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी समेत कई दिग्गजों ने उन्हें बधाई व शुभकामनाएं दी है। राज्य में कांग्रेस राजद के साथ महागठबंधन की सरकार चला रहे हेमंत सोरेन झारखंड मुक्ति मोर्चा पार्टी के कार्यकारी अध्यक्ष भी हैं। मुख्यमंत्री को जन्मदिन की बधाई देते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उनकी लंबी उम्र और अच्छे स्वास्थ्य की कामना भी की। बिरसा मुंडा केंद्रीय कारा रांची में छापेमारी, खैनी, गुटखा और पेन ड्राइव लेकर बाहर आई टीम, अब दर्ज होगा मुकदमा। बिरसा मुंडा केंद्रीय कारा रांची होटवार में जिला प्रशासन की टीम ने छापेमार कार्रवाई की। छापेमारी में रांची डीसी राहुल कुमार सिन्हा के नेतृत्व में हुई। छापेमारी में टीम को खैनी, गुटखा और पेन ड्राइव हाथ लगी है। बरामद सामानों की सूची बनाने के बाद अब मुकदमा दर्ज किया जा रहा है। छापेमारी टीम में रांची डीसी के साथ एसएसपी चंदन कुमार सिन्हा, सिटी एसपी राजकुमार मेहता, अनुमंडल पदाधिकारी सदर उत्कर्ष कुमार, पुलिस उपाधीक्षक प्रकाश सोय, कार्यपालक दंडाधिकारी संजय कुमार एवं 200 पुलिस जवान शामिल थे। सभी वार्ड एवं बेरक की हुई सघन जांच। जिला प्रशासन की ओर से यह नियमित मासिक निरीक्षण था। इस दौरान सभी वार्ड एवं बेरक की सघन जांच की गई। पुलिस प्रशासनिक अधिकारियों और पुलिस जवानों ने जेल के अंदर प्रत्येक वार्ड और सेल की गहन जांच की। छापेमारी के दौरान गांजा, खैनी, गुटखा और एक पेनड्राइव बरामद की गई। इस पर कार्रवाई करते हुए मुकदमा दर्ज किया जा रहा है।
इसके अलावा अन्य किसी तरह का आपत्तिजनक सामग्री बरामद नहीं किया गया। छापेमारी के दौरान रसोई, अस्पताल, मुलाकाती कक्ष, खेल का मैदान, पुस्तकालय, योग ध्यान केंद्र, डेयरी साबुन बनाने की इकाई आदि का भी निरीक्षण किया गया। साहिबगंज में राम मंदिर से बजरंग बली की अष्ट धातु की मूर्ति चोरी, भागने के क्रम में ग्रामीणों के हत्थे चढ़ा एक चोर। साहिबगंज के जिरवाबाड़ी थाना क्षेत्र अंतर्गत सोती चौकी खुटहरी में शनिवार की अहले सुबह राम मंदिर से एक अष्ट धातु से बनी बजरंग बली की मूर्ति चोरी हो गई है। चोरों ने बड़ी नाटकीय ढंग से चोरी की घटना को अंजाम दिया। मंदिर के पुजारी भरत लाल मंडल को जब मूर्ति के चोरी होने की आहट मिली तो उन्होंने आवाज देकर ग्रामीणों को इकट्ठा किया। इसके बाद कई ग्रामीणों ने उन चोरों को पकड़ने के लिए उनके पीछे दौड़े। भागने के क्रम में एक चोर पकड़ा गया। उनके साथ वारदात को अंजाम देने वाले दो अन्य साथी फरार हो गए। बताया जाता है कि पुजारी भरतलाल अहले सुबह मंदिर का पट खोलने के लिए मंदिर आए थे। उसी दौरान तीन युवक बाइक पर सवार होकर मंदिर के पास पहुंचे। इसके बाद एक युवक पूजा करने के बहाने मंदिर में अंदर घुसा और बजरंगबली की मूर्ति को चोरी कर लिया। उसी वक्त उसका एक अन्य पुजारी को अपनी बातों में उलझाए रखा। तीसरा युवक बाइक पर ही उनका इंतजार कर रहा था। इस दौरान पुजारी को मूर्ति के चोरी होने की आशंका हो चुकी थी। इसके बाद वह सभी बाइक पर सवार होकर भागने लगे, जिसके बाद पुजारी ने ग्रामीणों को आवाज देकर बुलाया। आज आठ जिलों में बारिश का ऑरेंज अलर्ट, 11 और 12 अगस्त को मौसम सामान्य रहेगा, 13 से फिर बारिश की संभावना। झारखंड में अगले कुछ दिनों तक साइक्लोनिक सर्कुलेशन का असर दिखेगा। इस वजह से राज्य के कुछ जिलों में भारी बारिश हो सकती है। मौसम विभाग के अनुसार 10 अगस्त यानी आज शाम तक राज्य के उत्तर पूर्वी क्षेत्र के आठ जिलों में बारिश का ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। 11 और 12 अगस्त को मौसम सामान्य रहेगा। 13 अगस्त को एक बार फिर मौसम बदलेगा। राज्य के उत्तरी भागों में कहीं कहीं बारिश होगी। राजधानी रांची में 15 अगस्त तक रोजाना हल्के से मध्यम दर्जे की बारिश की चेतावनी दी गई है। कहीं कहीं वज्रपात होने की भी संभावना है। दूसरी ओर कोल्हान के चार जिले पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, सरायकेला खरसावां और सिमडेगा में शुक्रवार को अच्छी बारिश हुई। तेज बारिश की वजह से एमजीएम थाना क्षेत्र में सड़क हादसा हो गया। तेज बारिश की वजह से रास्ता क्लियर नहीं दिखने पर सड़क किनारे खड़ी ट्रक से कार टकरा गई। इस हादसे में कार सवार दो लोगों की मौत हो गई। मरने वालों के नाम तापस राय और अनूप बेरा है। वहीं लगातार हुई बारिश की वजह से सुवर्ण रेखा नदी पर बने चांडिल डैम का जलस्तर लगातार बढ़ रहा है। इस वजह से डैम से फाटक खोलकर पानी निकाला गया। इसके अतिरिक्त शहर में बारिश की वजह से किसी तरह की विशेष परेशानी नहीं हुई है। झारखंड सीएम ने शेयर की जेल की मुहर वाली तस्वीर। हेमंत सोरेन ने जेल में बिताए अनुभव को किया साझा। आज उनका उनचासवां जन्मदिन। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने अपने उनचासवें जन्मदिन पर जेल में हाथ पर मुहर की तस्वीर जारी कर शेयर किया है। आपको बता दें कि सोशल मीडिया पर इस तस्वीर के साथ उन्होंने अपने जेल में गुजरे साल के अनुभव को साझा किया। सोरेन ने लिखा, आज अपने जन्मदिन के मौके पर बीते एक साल की स्मृति मेरे मन में अंकित है। वह है यह कैदी का निशान जो जेल से रिहा होते वक्त मुझे लगाया गया।
यह निशान केवल मेरा नहीं, बल्कि हमारे लोकतंत्र की वर्तमान चुनौतियों का प्रतीक है। उन्होंने आगे लिखा कि जब एक चुने हुए मुख्यमंत्री को बिना किसी सबूत, बिना कोई शिकायत, बिना कोई अपराध जेल में डेढ़ सौ दिन तक डाल दिया जाता है तो फिर ये आम आदिवासियों, दलितों, शोषित के साथ क्या करेंगे, यह मुझे कहने की आवश्यकता नहीं है। हेमंत लिखते हैं कि इसलिए आज के दिन मैं और ज्यादा कृत संकल्पित हूँ। हर शोषित, वंचित, दलित, पिछड़ा, आदिवासी, मूलवासी के पक्ष में लड़ने के अपने संकल्प को और मजबूत करता हूँ। मैं हर उस व्यक्ति, समुदाय के लिए आवाज उठाऊंगा जिसे दबाया गया है, जिसे न्याय से वंचित रखा गया है, जिसे उसके रंग, समुदाय, खान-पान, पहनावे के आधार पर सताया जा रहा है। चक्रधरपुर में तेईस गोवंश जब्त, पश्चिम बंगाल भेजने की थी योजना, पशु तस्कर हुए फरार। पश्चिमी सिंहभूम जिले के चक्रधरपुर से पुलिस ने बीती रात तेईस जोड़ी गोवंश पशुओं को पकड़ा है। जानकारी के अनुसार चक्रधरपुर के केनाल रोड से शुक्रवार की रात में बजरंग दल के लोगों के सहयोग से पुलिस ने तेईस जोड़ी गोवंश पशुओं को पकड़ा गया। हालांकि इस दौरान रात के अंधेरे का फायदा उठाकर पशु तस्कर भागने में सफल रहे। वहीं सभी पशुओं को स्थानीय थाना में रखा गया है। गौरतलब हो कि पश्चिमी सिंहभूम जिले के चक्रधरपुर के आसपास के क्षेत्रों में बड़े पैमाने पर पशुओं की तस्करी होती है, जिसको लेकर आए दिन पुलिस कार्रवाई करते हुए भारी मात्रा में पशुओं को तस्करी से मुक्त कराती है। इसके बावजूद पशुओं की तस्करी रुकने का नाम नहीं ले रही है। यहाँ से पशुओं को पश्चिम बंगाल के पुरुलिया के रास्ते आसपास के क्षेत्रों सहित अन्य क्षेत्रों, यहाँ तक कि बांग्लादेश तक तस्करों की पहुंच है, जिसमें से कुछ स्थानीय लोगों की भी मिलीभगत शामिल है। जल्द झारखंड दौरे पर आएंगे प्रधानमंत्री मोदी, बिरसा मुंडा टूरिस्ट सर्किट की रख सकते हैं नींव। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जल्द ही झारखंड दौरे पर आएंगे। बताया जा रहा है कि अपने इस दौरे पर वे आदिवासी समाज के नायक बिरसा मुंडा से जुड़े कुछ योजनाओं को मंजूरी दे सकते हैं। इसमें सबसे प्रमुख बिरसा मुंडा टूरिस्ट सर्किट का शिलान्यास कार्यक्रम शामिल है। अगले साल भगवान बिरसा मुंडा की 150वीं जन्म जयंती है। प्रधानमंत्री अपने इस दौरे में बिरसा मुंडा की जन्म जयंती को अगले एक साल तक मनाने की घोषणा भी कर सकते हैं। हालांकि प्रधानमंत्री के झारखंड दौरे की तिथि की सार्वजनिक नहीं किया गया है, लेकिन जल्द ही इसकी जानकारी मिल जाएगी। खबरों की माने तो भारत सरकार के जनजातीय कार्य मंत्रालय में इन दिनों कार्यक्रमों को लेकर तैयारी की जा रही है। पीएम के दौरे और उसकी तैयारी को लेकर भी दो दिन पहले कल्याण विभाग और भारत सरकार के जनजातीय मंत्रालय के बीच एक उच्च स्तरीय ऑनलाइन मीटिंग हुई थी। कुछ दिनों पहले केंद्र सरकार के लघु, मध्यम एवं सूक्ष्म उद्योगों विभाग के सचिव एस सी एल दास रांची दौरे पर थे। इस दौरान राज्य के आला अधिकारियों के साथ उनकी उच्च स्तरीय बैठक हुई थी। चर्चा है कि नरेंद्र मोदी रांची से देश के आठ राज्यों के यूनिट मॉल का शिलान्यास करेंगे, जिसके निर्माण का जिम्मा भी उद्योग विभाग अंतर्गत आने वाले झारखंड इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट कॉरपोरेशन को सौंपा गया है।
केंद्र सरकार की झारखंड को सौगात, सोलह करोड़ की बुरामारा चाकुलिया रेल परियोजना को दी मंजूरी। केंद्र सरकार ने झारखंड को तोहफा दिया है। पीएम मोदी की अध्यक्षता में शुक्रवार को हुई कैबिनेट की बैठक में बुरामारा चाकुलिया रेल परियोजना को मंजूरी दी गई है। इस रेल परियोजना पर सोलह करोड़ रुपए खर्च होंगे। उनसाठ दशमलव नौ छह किलोमीटर लंबी रेल लाइन पूर्वी सिंहभूम, झाड़ग्राम और मयूरभंज को जोड़ेगी। साथ ही यात्रियों को आवागमन में सहूलियत होगी। रेल लाइन तैयार होने से रेलवे की ढुलाई क्षमता भी बढ़ेगी। आर्थिक मामलों की कैबिनेट समिति ने बुरामारा चाकुलिया रेल परियोजना समेत आठ नई रेल परियोजनाओं को मंजूरी दी है। इन आठ रेल परियोजनाओं पर चौबीस हजार छह सौ सत्तावन करोड़ खर्च होंगे। इसके तहत सात राज्यों में रेल परियोजनाओं से जुड़े निर्माण कार्य किए जाएँगे। झारखंड, बिहार, ओडिशा, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और पश्चिम बंगाल का कवर करने वाली आठ परियोजनाएँ भारतीय रेलवे के मौजूदा नेटवर्क को 900 किलोमीटर तक बढ़ा देगी। जेल में बंद अपराधी अमन साहू के भाई आकाश से एनआईए कर रही पूछताछ। चाईबासा जेल में बंद अमन साहू के भाई आकाश साहू से एनआईए पर पूछताछ कर रही है। एनआईए ने बीते 6 अगस्त को आकाश साहू को गिरफ्तार किया था। इसके बाद एजेंसी उसे पाँच दिनों की रिमांड पर लेकर पूछताछ कर रही है। एनआईए की जाँच में पाया गया है कि आकाश शंकर यादव और अन्य के साथ अमन साहू के लिए जबरन वसूली के पैसे के ठिकाने लगाने में सक्रिय रूप से शामिल था। आकाश ने जबरन वसूली से एकत्र किए गए पैसों को रियल एस्टेट में निवेश करने के लिए शंकर के साथ शामिल हो गया था। एनआईए की जाँच के अनुसार आकाश अमन साहू के गए कई महत्वपूर्ण सदस्यों को पैसे के साथ साथ अन्य सहायता प्रदान कर रहा था। Khelo India scheme, CM Hemant ने केंद्र से राज्यों को मिलने वाली मदद पर उठाया सवाल। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने खेलो इंडिया स्कीम के तहत केंद्र सरकार से राज्यों को मिलने वाली धनराशि पर सवाल उठाया है। उन्होंने शुक्रवार की रात करीब दस बजकर चालीस मिनट पर अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर पोस्ट कर कहा कि झारखंड को सिर्फ नौ करोड़ रुपए मिलना सरासर अन्याय है। झारखंड को गोवा के बाद सबसे कम राशि मिली है। गोवा को चार दशमलव दो चार करोड़ जबकि झारखंड को नौ दशमलव छह तीन करोड़ रुपए मिले हैं। हालाँकि लिस्ट देखकर स्पष्ट नहीं हो पा रहा है कि यह किस वित्तीय वर्ष का है। हेमंत सोरेन ने इस योजना के तहत राज्यों को मिलने वाली राशि की लिस्ट भी शेयर की है। लिस्ट में राज्यों को सामने आवंटित राशि अंकित है। लिस्ट में एक जगह पर हॉकी का चिन्ह है, वहां चार सौ छब्बीस दशमलव एक तीन करोड़ रुपए दर्ज हैं। यह राशि गुजरात सरकार को दी गई है। यह राशि उत्तर प्रदेश को आवंटित राशि चार सौ अड़तीस दशमलव दो सात करोड़ रुपए से बारह करोड़ कम है। इन दोनों राज्यों के अलावा किसी भी राज्य की राशि इतनी अधिक नहीं है। झारखंड के सभी रेलवे लेबल क्रॉसिंग को समाप्त किया जाएगा, बनेगा आरओबी। झारखंड राज्य के अंतर्गत सभी लेबल क्रॉसिंग की सूची तैयार की जाएगी। इन लेबल क्रॉसिंग के स्थान पर आरओबी, आरयूबी, एनएचएस, एलएचएस या किसी अन्य व्यावहारिक संरचना का निर्माण रेल सड़क परिचालन एवं पैदल यात्रियों को सुरक्षित एवं सुविधाजनक बनाया जाएगा। झारखंड सरकार के पथ निर्माण विभाग और दक्षिण पूर्व रेलवे के बीच इस संबंध में एमओयू साइन किया जाएगा। यह काम रेलवे व पथ निर्माण विभाग अब मिलकर करेगा। आरओबी इत्यादि निर्माण के लिए राज्य सरकार द्वारा प्रशासनिक स्वीकृति दी जाएगी। इसके निर्माण लागत, संशोधन, बदलाव इत्यादि रेलवे व पथ विभाग के सहयोग से तय किया जाएगा। राशि का आवंटन भी रेल मंत्रालय व झारखंड सरकार करेगी। गैंगस्टर अमन साहू की राजदार पम्मी गिरफ्तार, फायरिंग के लिए पैसे और हथियार का करती थी इंतजाम। छत्तीसगढ़ पुलिस ने झारखंड एटीएस की मदद से कुख्यात गैंगस्टर अमन साहू गिरोह की महिला सदस्य पम्मी को गिरफ्तार किया है। पम्मी कुख्यात आकाश राय की पत्नी है। पम्मी अमन साहू गिरोह के गुर्गों को हथियार, पैसा व अन्य तरह की मदद मुहैया कराती थी। झारखंड एटीएस व कई राज्यों की पुलिस की जांच में यह स्पष्ट हो गया है कि कुख्यात गैंगस्टर लॉरेंस बिश्नोई व अमन साहू मिलकर काम कर रहे हैं। लॉरेंस व बिश्नोई के गुर्गे भी दोनों गिरोह के लिए काम कर रहे हैं। पम्मी अमन गैंग की ओर से गिरोह के शूटरों को पैसा व हथियार मुहैया कराती थी। जुलाई माह में गिरोह ने छत्तीसगढ़ के एक बड़े व्यवसायी के आवास के बाहर फायरिंग की थी। छत्तीसगढ़ पुलिस की जांच में पता चला कि वारदात को अमन गैंग ने अंजाम दिया था। छत्तीसगढ़ में फायरिंग की घटना गिरफ्तार पम्मी के सामने ही की गई थी और पैसा हथियार पम्मी ने मुहैया कराया था। झारखंड एटीएस एसपी ऋषभ झा ने पम्मी की गिरफ्तारी की पुष्टि की है। सीयूजे में प्रवेश के लिए रजिस्ट्रेशन 15 तक। केंद्रीय विश्वविद्यालय झारखंड में एकीकृत पाठ्यक्रम के शैक्षणिक सत्र 2024-25 में नामांकन के लिए रजिस्ट्रेशन की अंतिम तिथि 11 अगस्त से बढ़ाकर 15 अगस्त कर दी गई है। इस रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया में वैसे अभ्यर्थी भाग ले सकते हैं जिन्होंने एनटीए की ओर से आयोजित कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट प्रवेश परीक्षा को क्वालिफाई किया हो तथा जिनके पास इस परीक्षा का वैध स्कोर कार्ड हो। साथ ही जिन अभ्यर्थियों ने सीयूईटी यूजी में ऑनलाइन आवेदन भरते समय सीयूजे की ओर से नामांकन के लिए प्रस्तावित कार्यक्रमों में प्रवेश के लिए विकल्प को चुना हो, वहीं सीयूजे में नामांकन के लिए रजिस्ट्रेशन कराने के योग्य होंगे। वहीं वैसे विद्यार्थी जिन्होंने अपना रजिस्ट्रेशन करा लिया है और उन्हें अपने रजिस्ट्रेशन फॉर्म में किसी भी प्रकार का सुधार करना है तो सीयूजे की ओर से करेक्शन विंडो 14 अगस्त से खोल दिया जाएगा, जो 15 अगस्त की सुबह 8 बजे तक खुला रहेगा। अभ्यर्थी प्रोफाइल व अकादमिक विवरण में सुधार कर सकते हैं। रांची में पीएलएफआई उग्रवादी के नाम पर जमीन कारोबारी से एक करोड़ रंगदारी की मांग, एफआईआर दर्ज। रांची में जमीन कारोबारियों से अपराधियों एवं उग्रवादी संगठन के नाम पर लगातार रंगदारी की मांग की जा रही है। ताजा मामला आया है सुखदेव नगर थाना क्षेत्र के मोहल्ला से, जहां जमीन कारोबारी जगदीश प्रसाद से एक करोड़ रुपए की रंगदारी मांगी गई। इस संबंध में जमीन कारोबारी ने शुक्रवार को शाम में सुखदेव नगर थाना में लिखित सूचना दे दी है। जगदीश के मोबाइल फोन पर व्हाट्सएप कॉल कर लेवी मांगने वाले ने स्वयं का परिचय पीएलएफआई के एरिया कमांडर के तौर पर दिया है। कॉल करने वाले उग्रवादी ने पांच दिन के अंदर रुपए नहीं देने पर गंभीर परिणाम भुगतने को चेताया है। जगदीश रांची के रातू इलाके में एक जमीन की बाउंड्री वॉल करवा रहे हैं। खुद को पीएलएफआई एरिया कमांडर बताने वाले शख्स ने व्हाट्सएप कॉल के जरिए जगदीश को फोन किया और कहा कि रातू की जिस जमीन पर तुम बाउंड्री करवा रहे हो उसे बंद कर संगठन को एक करोड़ रुपए पाँच दिनों के भीतर उपलब्ध करवा दो। संगठन से बिना संपर्क किए अगर जमीन का काम करते हो तो उसका अंजाम भुगतना होगा। डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी विश्वविद्यालय के तृतीय व चतुर्थ वर्गीय कर्मियों को हाईकोर्ट से बड़ी राहत। विश्वविद्यालय द्वारा अत्यधिक वेतन भुगतान की राशि की वसूली के आदेश पर लगी रोक। डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी विश्वविद्यालय के तृतीय व चतुर्थ वर्गीय कर्मियों को हाईकोर्ट से बड़ी राहत मिली है। डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी विश्वविद्यालय के तृतीय एवं चतुर्थ वर्गीय कर्मियों के वेतन भुगतान को अत्यधिक बढ़कर भुगतान राशि की वसूली का पत्र निकाले जाने को खिलाफ दायर याचिका की सुनवाई झारखंड हाईकोर्ट में हुई। मामले में कोर्ट ने श्यामा प्रसाद मुखर्जी विश्वविद्यालय के द्वारा कर्मियों के अत्यधिक वेतन की वसूली को लेकर निकले गए पत्र पर रोक लगा दी। साथ ही प्रार्थियों को निर्देश दिया है कि वह विश्वविद्यालय के द्वारा अत्यधिक वेतन भुगतान में से संबंधित निकले गए पत्र के आलोक में अपना रिप्रेजेंटेशन विश्वविद्यालय को फिर से दे और विश्वविद्यालय उस पर पुनर्विचार करे। तब तक अत्यधिक वेतन वसूली से संबंधी विश्वविद्यालय के आदेश पर रोक रहेगी। कोर्ट ने याचिका निष्पादित कर दी। नक्सली दे रहे सोना लूट की वारदात को अंजाम, कुख्यात सोना लुटेरा मोनू सोनी कर रहा इनका इस्तेमाल। झारखंड में सोना लूट कांड के तार जेल से बाहर आए नक्सलियों से जुड़ गए हैं। कुख्यात सोना लुटेरा मोनू सोनी प्रतिबंधित नक्सली संगठन झारखंड जनमुक्ति परिषद के जेल से बाहर आए नक्सलियों का इस्तेमाल कर रहा है। पलामू पुलिस की कार्रवाई में इसका खुलासा हुआ। पुलिस ने जेजेएमपी के पूर्व एरिया कमांडर ललन भुइया उर्फ अर्जुन जी उर्फ अर्जुन सिंह और वीरेंद्र भुइया को गिरफ्तार किया है। ललन भुइया पलामू के सतबरवा के ढूल सुलमा का रहने वाला है, जबकि वीरेंद्र भुइया चैनपुर के चकरभोंग का रहने वाला है। पुलिस ने दोनों के पास से एक पिस्तौल, पांच गोलियां और एक बाइक बरामद की है। पलामू एसपी रिश्मा रमेशन ने बताया कि लल्लन और वीरेंद्र पलामू में लूट की योजना बना रहे थे। इसी क्रम में पुलिस ने छापेमारी कर दोनों को गिरफ्तार कर लिया। ललन जेजेएमपी का पूर्व एरिया कमांडर रह चुका है और जेल से बाहर आने के बाद वह मोनू सोनू के साथ सोना लूट की घटनाओं में शामिल रहा है।
तो यह थी झारखंड की टॉप बड़ी खबरें। इसी तरह झारखंड की और भी तमाम खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल NEWS JHARKHAND को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए।